नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ धर्मवीर तीजा, Meri Kheti Sachi Kheti में आपका स्वागत है। ये जो तस्वीर आप देख रहे हो, ये इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट से आज सुबह ही ली गई है। ये सैटेलाइट से ली गई तस्वीर है, भारत का नक्शा है, इसमें बादलों की आवाजाही दिख रही है। लगभग आधा भारत जो है ना बादलों से भरा हुआ है, कहीं पर हल्के बादल हैं और यहाँ पर कहीं पर भारी बादल हैं। और एक दो दिन से जो है ना उत्तरी मध्य प्रदेश में और साउथ वेस्ट यूपी में, राजस्थान में बारिश हो रही है। अब 16 तारीख से राजस्थान के सारे इलाके, राजस्थान है, राजस्थान के सारे इलाके बारिश देखेंगे। यहाँ पर भारी बारिश तो नहीं होगी, लेकिन मध्य प्रदेश में भी सारे इलाके भारी भारी बारिश हो सकती है। कहीं कहीं पर मध्य प्रदेश में सारे इलाके बारिश देखेंगे। ऊपर पहाड़ों पर ये एक वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आ गया, आज 16 तारीख को ही आ गया है, थोड़ा स्ट्रोंग होगा। पहाड़ों पर सारे उत्तराखंड तक यहाँ पर बर्फबारी होगी। बंगाल की खाड़ी से नमी वाली हवाएँ जो है ना इधर मध्य भारत की तरफ मूव कर रही हैं, नमी वाली, और इधर अरब सागर से भी यहाँ नमी वाली हवाएँ जो है ना इधर सेंट्रल भारत में मूव कर रही हैं। लेकिन एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन राजस्थान में भी बना हुआ है, यहाँ से जो शुष्क हवाएँ हैं वो भी इधर आ रही हैं। तो जब ये दो हवाएँ टकरा रही हैं, मिल रही हैं, तो बादल ज़्यादा गरजते हैं, मेघ गर्जना ज़्यादा होती है, जिसको हम थंडर स्टॉर्म कहते हैं। अब 17 तारीख से पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश में भी बारिश की गतिविधियां शुरू हो जाएंगी। कहीं-कहीं पर गरज चमक के साथ बौछारें पड़ेंगी, ज़्यादा बारिश नहीं होगी इस एरिए में। 17 तारीख से सारा उत्तर भारत, मतलब कि ये पूरा उत्तर भारत भी कवर हो जाएगा। मध्य भारत बादलों से भर जाएगा, ये मध्य भारत सारा जो है ना इस तरह से ये एरिया बादलों से भर जाएगा। और 17 तारीख से ही आपका ये सारा उत्तर प्रदेश तो बता दिया मैंने आपको, बिहार, छत्तीसगढ़ में बारिश शुरू हो जाएगी। 20 तक बारिश होती रहेगी, कहीं कम कहीं ज़्यादा, लेकिन पूर्वी भारत में बाद में ज़्यादा बारिश होएगी। पहाड़ों पर बर्फबारी भी हो सकती है। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने एक 16 मार्च को आज सुबह एक बुलेटिन जारी किया है, 16 मार्च से लेकर 20 मार्च तक के। उस समय पता लगेगा भी किस स्टेट में किस तारीख को कितनी बारिश होएगी। आइए डिटेल में देखते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये निशान दिखा रहा हूँ, इसका मतलब यहाँ पर ओले गिरने का निशान ही देखो इस तरह से होता है। तो 16 मार्च की बात कर रहा हूँ, तो जो ओले गिरने की संभावना है जम्मू कश्मीर में है, हिमाचल में है, उत्तराखंड में है, ठीक है जी। और उसके बाद ये जो पीला रंग जो भरा हुआ है हमने यहाँ पर पंजाब में, हरियाणा में, राजस्थान में, थोड़ा सा यहाँ पर बारिश तो होगी, हल्की फुल्की होगी, बादल होंगे, गर्जना होगी। और ये जो आप निशान देख रहे हो थोड़ा बड़ा करके दिखा रहा हूँ, ये यहाँ पर ये निशान है बिजली के गरजने का, चमकने का, बादलों की गड़गड़ाहट का। तो यहाँ पर हवा की गति जो है ज़्यादा नहीं रहेगी, लेकिन राजस्थान में हवा की गति 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा हो सकती है। और ज़्यादा बारिश कहाँ पर दिखा रहे हैं, ज़्यादा बारिश जो है ना मध्य प्रदेश में, वेस्ट मध्य प्रदेश का ये जो पार्ट है यहाँ पर ज़्यादा बारिश है। राजस्थान की तरफ जो मध्य प्रदेश है वहाँ पर ज़्यादा बारिश नहीं है। और पूर्वी मध्य प्रदेश में भी बारिश है, छत्तीसगढ़ में है, विदर्भ में है, तेलंगाना, मराठवाड़ा और मध्य महाराष्ट्र में यहाँ पर ज़्यादा बारिश है। यहाँ पर ओले भी गिरेंगे, हवाएं भी चलेंगी, मेघ गर्जना भी होगी, थंडरस्टॉर्म होगा। बहुत ज़्यादा बारिश जो है दिखा रहे हैं, छत्तीसगढ़ में दिखा रहे हैं सोलह तारीख को। सत्रह को थोड़ा सा चेंज है, यहाँ पर पंजाब हरियाणा में भी ओले गिरने की संभावना बताई जा रही है। पहाड़ी इलाकों के आसपास ओले गिरने की संभावना पूर्वी राजस्थान में, पश्चिमी राजस्थान में है। हल्की फुल्की बारिश, सारा राजस्थान तो कवर होगा ही। सत्रह को पूरा उत्तर भारत भी कवर हो जाएगा। सब जगह पर हल्की फुल्की कहीं कहीं बौछारें पड़ती रहेंगी। ओले गिरने की संभावना पहाड़ी इलाके में तो है ही, यहाँ पर थोड़ा सा उत्तर प्रदेश में पहाड़ी इलाके के साथ साथ लगती जगह पर भी ओले गिरने की संभावना है। एक और चेंज मैं देख रहा हूँ कि वेस्ट मध्य प्रदेश में ज़्यादा बारिश की संभावना सत्रह तारीख को कम हो जाएगी, लेकिन पूर्वी मध्य प्रदेश में से लेकर थोड़ा सा पूर्व की तरफ ये बारिशें बढ़ गई हैं। बिहार में, झारखंड में बारिशें ज़्यादा होती रहेंगी, गर्जना होती रहेगी। ओले गिरने की संभावना सख्त जगह पर बताई गई है। भारी बारिश छत्तीसगढ़ में बताई गई है। विदर्भ, तेलंगाना, मराठवाड़ा और मध्य महाराष्ट्र में भारी बारिश होती रहेगी। साथ में कोस्टल आंध्र प्रदेश में भी ज़्यादा बारिश की संभावना है। ये तो मुझे लग रहा है कि भाई फसलों का बहुत ज़्यादा नुकसान होने वाला है। अभी 18 मार्च का आप नक्शा देख रहे हो, यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है कि सिर्फ आंध्र प्रदेश और ये तेलंगाना में भारी बारिश की संभावना है। बाकी पूरे भारत में ज़्यादा तेज़ बारिश नहीं होगी। बारिश तो होती रहेगी। पीले का मतलब यही होता है कि भाई आप वॉच करते रहो कहीं कहीं पर, और मेघ गर्जना, बिजली की गरज चमक के साथ बादल गरजते रहेंगे। राजस्थान में, ईस्ट राजस्थान में और पश्चिमी राजस्थान में दोनों जगह पर ओले गिरने की संभावना व्यक्त की गई है। तेज हवाएं चलेंगी। तेज हवाएं पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में सब जगह तेज हवाएं चलेंगी। गर्जना बिजली की होती रहेगी, बादल गरजते रहेंगे। अब ये 19 की बात कर रहा हूँ, 19 में लगभग वही सिचुएशन है, लेकिन यहाँ पर जो भारी बारिश है ये भी कम हो जाएगी। लेकिन सारा मौसम जो है ना वो बादलों से भरा रहेगा। आधे से ज़्यादा हिंदुस्तान, बिजली की चमक होती रहेगी, तेज हवाएं सब जगह पर चलती रहेंगी। अब ये स्थिति जो है ना 20 मार्च तक चलती रहेगी। तो पहाड़ों पर यहाँ पर उत्तराखंड में जो है ना और राजस्थान में ओले गिरने की संभावना है। बाकी उसी तरह से ही रहेगा, हल्की फुल्की बारिश की संभावना होती रहेगी। मौसम थोड़ा तापमान में भी कमी आएगी। आपको मेरा ये प्रयास, मेरी ये मेहनत सार्थक नज़र आती हो, कोई फ़ायदा होता अपनी फसलों को थोड़ा ध्यान रखें, पानी ना लगाएं, हवाएं चलेंगी। तो मेरी इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो। Thank you ji.